चलो दोस्त, good evening, welcome back to my channel kkg classes में। दोस्त आज का लेक्चर बहुत खास होने वाला है, जो आप लोग का डिमांड है पूरा एकदम कि 20 लॉन्ग क्वेश्चन, 20 लॉन्ग क्वेश्चन, 20 दीर्घोत्तरीय प्रश्न उत्तर कब ला रहे हो, कब ला रहे हैं सर, कितना कॉल आ गया मेरे पास, ठीक है ना। तो मेरे दोस्त आपको बता दें, Bihar board इंटर परीक्षा 2025 की बात करें, इसमें आपको टोटल 6 लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने? 6 लॉन्ग क्वेश्चन। मैं आपको इसे बता देता हूँ, टोटल 6 लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से 3 क्वेश्चन का जवाब देना होता है इसमें, ठीक है ना। तो 6 लॉन्ग क्वेश्चन कैसे क्लियर कर पाओगे? बात यहाँ होता है कि भाई 6 लॉन्ग क्वेश्चन है, उसमें से 3 क्वेश्चन तो आना चाहिए, 3 क्वेश्चन कैसे क्लियर होगा? 3 क्वेश्चन यानी 15 नंबर, ठीक है ना। तो यह 3 क्वेश्चन क्लियर करने के लिए आपको 20 क्वेश्चन मात्र पढ़ लो, आपका 3 क्वेश्चन क्लियर हो जाए। तो मैं इस 20 क्वेश्चन से क्वेश्चन में से 5 क्वेश्चन को ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं, समझा चुका हूं, पूरे आंसर के साथ, पूरे थ्योरी के साथ, ठीक है ना। उसका लेक्चर आपको kkg classes के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, ठीक है ना, जिसका लेक्चर नंबर 2 है। तो 20 लॉन्ग क्वेश्चन दीर्घोत्तरीय प्रश्न उत्तर जिसको कहा जाता है, 5 नंबर वाला क्वेश्चन, इसका लेक्चर नंबर 2 है, आप देख सकते हैं, ठीक है ना, लेक्चर नंबर 2 है। चलिए लेक्चर को शुरू करते हैं मेरे दोस्त, और आपको 100% गारंटी के साथ 20 क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको 15 नंबर कोई नहीं छीनने वाला है मेरे दोस्त, हर साल की तरह। इस सब का पीडीएफ नोट्स भी रेडी हो चुका है, तो आप जरूर उसे लेने के प्रयास कीजिएगा, ठीक है ना। तो उस पीडीएफ नोट्स को लेने के लिए नंबर आपको नीचे दिख रहा है, कंटेक्ट जरूर कर लीजिएगा मेरे दोस्त, ठीक है, आप उसे कंटेक्ट एक बार जरूर कर लीजिएगा। चलिए, तो सबसे पांच, पांचवा नंबर क्वेश्चन क्लियर हो चुका है, छठा नंबर क्वेश्चन से बढ़ेंगे। तो क्वेश्चन को लेबल समझने के प्रयास करना, क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन आपके सामने जो यहाँ पे दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर आपको 6 यहाँ पे नजर आ रहा होगा, 6 नंबर क्वेश्चन। यह क्वेश्चन है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है, साथ में इसकी जो व्याख्या करना है आइंस्टीन के द्वारा कैसे की गई है, यानी कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है, इसकी व्याख्या आइंस्टीन द्वारा कैसे की गई है, इसी के बारे में हम आपको जानकारी देना है कि जो प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है, इसकी व्याख्या आइंस्टीन के द्वारा कैसे की जाती है। और यह क्वेश्चन आप देखो 2011, 2014, 2015, 2016 और उसके बाद भी उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ तिरानवे के एग्जाम में पूछा गया है। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह बीएसईबी Bihar board की बात कर रहा हूं। तो सबसे पहले इसमें टॉपिक वाइज चलिए, तो सबसे पहले क्वेश्चन का प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है इसको समझिए। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात करते हैं। तो धातु की सतह पर प्रकाश को आपतित कराकर प्रकाश ऊर्जा के द्वारा धातु की सतह से इलेक्ट्रॉनों को मुक्त करने की क्रिया को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। मान ले अगर आपके पास, मेरे पास बहुत सारा बुक भी है, और अगर मेरे पास यह धातु की सतह है या आप धातु की सरफेस है, आपको नजर आ रहा होगा, इस सरफेस पर क्या करेंगे, प्रकाश को आरोपित करेंगे, मतलब इस आपतित करेंगे, इससे प्रकाश को मान ले टॉर्च को इसे बार रहे हैं, तो यह प्रकाश, प्रकाश में एक प्रकार का ऊर्जा है, बंडल है ऊर्जा का, आपने पढ़ा होगा रदरफोर्ड का। तो मेरे दोस्त जब इस पर प्रकाश आरोपित करेंगे तो क्या धातु की सतह पर प्रकाश को आरोपित करके, आरोपित मतलब इस पर डालकर, प्रकाश को आरोपित करके, प्रकाश में जो ऊर्जा एनर्जी है उसके द्वारा इस धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन को मुक्त करना, मतलब इस पर जब प्रकाश डालेंगे तो इसमें जो भी इलेक्ट्रॉन है वह प्रकाश की ऊर्जा की वजह से इलेक्ट्रॉन भाग ऊपर की ओर उठना शुरू होगा, मतलब मुक्त होना शुरू होगा, फ्री होना शुरू होगा। वही कहता है कि धातु की सतह से या धातु की सतह प्रकाश को आरोपित करके, प्रकाश मारकर मतलब प्रकाश इसे देकर, तो प्रकाश के आरोपित करके प्रकाश ऊर्जा के द्वारा, क्योंकि प्रकाश में ऊर्जा है, एनर्जी है, ठीक है ना, प्रकाश ऊर्जा के द्वारा धातु की सतह पर जो भी इलेक्ट्रॉन है, देखो धातु की सतह पर इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को मुक्त मतलब फ्री, फ्री करना, मुक्त मतलब उत्सर्जित करना, मुक्त करने की क्रिया को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। तो पहला स्टेप क्लियर। और इसमें जो एक प्रकाश विद्युत प्रभाव समझ में आ गया, इसके लिए आपको एक नंबर या दो नंबर देगा, ठीक है ना, दो नंबर। फिर आगे देखिए, इसकी जो प्रकाश विद्युत प्रभाव इसकी व्याख्या करना है किसके द्वारा, आइंस्टीन एक वैज्ञानिक का नाम है। तो आइंस्टीन काका थे, हो सकता है कि आपके चाचा रहे होंगे, हो सकता है आपके दादा या नाना, कोई भी हो सकता है, अरे कोई पूर्वजे होगा ना, हो सकता है उसका खानदान आज भी हाँ वीडियो को देख रहा हो, ठीक है ना। तो याद रख, मतलब खानदान समझ रहे हो ना, अब उल्टा मल्टी समझ समझना। अब कोई आज के से गांधी जी थे, गांधी जी के खानदान कोई ना कोई आज भी होगा, उनके रिलेटिव तो आज भी होगा ना कोई ना कोई। वही कहता है उसकी व्याख्या आइंस्टीन द्वारा कैसे की गई है। तो अब देखिए आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण क्या है, इसको समझिए। आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण जो है इसके दो तरीका से बांटा गया है, कैसे कैसे समझिए। तो इस सिद्धांत के अनुसार बताया गया, मतलब बताया गया किस सिद्धांत के, आइंस्टीन के समीकरण या सिद्धांत के अनुसार, ठीक है ना। तो आइंस्टीन के समीकरण के अनुसार बताया गया, बताया कि प्रकाश क्या है, ऊर्जा का एक बंडल है, ऊर्जा का क्या एक बंडल है, पॉकेट, बंडल मतलब पॉकेट जानते हैं, बंडल, जैसे कि आप कुछ सामान जैसे सलाई खरीदने जाते हो, सलाई एगो निकाला जाता है, एक बंडले होता है। वही कहा गया इस सिद्धांत के अनुसार, अंत प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत के अनुसार, आइंस्टीन के समीकरण के अनुसार, तो ये कहा गया इस सिद्धांत के अनुसार बताया गया कि प्रकाश जो है, प्रकाश ऊर्जा का एक बंडल है, क्या है, ऊर्जा का एक पॉकेट है, बंडल है, ठीक है ना, बंडल है, जिसे फोटोन कहा जाता है, जिसे क्या कहते हैं, फोटोन कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, जिसे फोटोन कहा जाता है, ठीक है ना। जब कोई फोटोन किसी एनोड के सतह पर आपतित होती है तो फोटोन के इस ऊर्जा का उपयोग दो तरह से किया जाता है। फिर से समझिए मेरे दोस्त, मैं कहा इस समीकरण या इस सिद्धांत के अनुसार आएँगे आइंस्टीन के समीकरण के अनुसार प्रकाश जो है ऊर्जा का एक बंडल है, ऊर्जा का एक बंडल है जिसे फोटोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फोटोन कहा जाता है। कभी कभी आप पूछेगा फोटोन क्या है, तो फोटोन जो होता है प्रकाश की ऊर्जा का एक बंडल है जिसे फोटोन कहा जाता है आइंस्टीन के समीकरण के अनुसार, ठीक है ना। तो याद रखना इस सिद्धांत के अनुसार बताया गया कि प्रकाश जो है ऊर्जा का बंडल है जिसे फोटोन कहा जाता है। और इस फोटोन का जो उपयोग होता है दो तरीका से होता है। तो ये कहता है जब कोई फोटोन, ठीक है ना, फोटोन किसी एनोड के सतह पर आपतित होती है, जब कोई फोटोन जो होता है अगर एनोड की सतह पर आपतित कराया जाता है, अगर आपतित कराया जाएगा, आपतित होती है तो फोटोनों का ऊर्जा, जो फोटोन के इस ऊर्जा को, फोटोन की इस ऊर्जा को हम लोग उपयोग जो करते हैं दो तरीका से करते हैं। क्या तरीका से? दो तरीका से इसका उपयोग होता है। मेरे मित्र आराम से समझना, तब समझ में आएँगे ना तो दिक्कत होगा। दो तरीका क्या है, चलिए पहल का तरीका देखते हैं, यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, आगे चलिए। अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स ही चल रहा है, अभी दूसरा आया नहीं। तो फोटोन की ऊर्जा किस तरह से होता है, चलिए तो देखो पहले का ऊर्जा जो होता है इस तरह से होता है। देखिए ऊर्जा का कुछ भाग इलेक्ट्रॉन धातु के पृष्ठीय अवरोध को पार करने में उपयोग कर लेता है। जैसे कि आप ही सोचो, जैसे धातु की सतह है, अगर यहाँ पे कोई सरफेस है, ठीक है, जब इस पर प्रकाश को आपतित कराएँगे, प्रकाश को आरोपित करेंगे, तो प्रकाश को आर पर जाने में कुछ ना कुछ इसमें क्या होगा, आप प्रकाश को, ऊर्जा को उसमें रख लेगा। आप ही सोचिए, जब हम लोग शीशा से आर पार जब प्रकाश को डालते हैं तो प्रकाश इधर ज्यादा रहता है, उधर कम हो जाता है। जैसे कि हम लोग देखेंगे होंगे, जब मोबाइल आप चलाते हो, चाहे मोबाइल अगर शीशा में बंद है या मोबाइल के कवर जब लगाते हैं, अगर कवर में, जैसे मोबाइल का कवर है, ये कवर भी यहाँ पे देखना अगर शीशा लग जाता है या प्लास्टिक का कवर कैमरा के सामने आ जाता है तो कैमरा की तीव्रता घट जाती है। ये जब फोटो खींचेंगे तो उसकी तीव्रता घट जाती है, हाँ या ना। उसी प्रकार से मेरे पास अभी फोन एक है जहाँ पे लगा हुआ है तो उसको कचरा भर जाता है, तो कभी कभी उसी तरह से इधर तीव्रता ज्यादा होगा, ऊपर में तीव्रता ज्यादा और नीचे जब ये अवरोधक को पार करेगा तो ये कुछ ना कुछ रख लेगा ना, कुछ ना कुछ ऊर्जा इसमें लपटा जाता है। वही कहता है कि ऊर्जा का कुछ भाग इलेक्ट्रॉन जो होता है धातु के पृष्ठीय अवरोधक को पार करने में, धातु के जो पृष्ठीय अवरोधक है उसको पार करने में ही रह जाता है, क्योंकि जो एनर्जी लगेगा वो तो खत्म हो जाएगा, थोड़ा सा लो हो जाएगा, ठीक है ना, उस पार करने में ही रह जाता है। जैसे देखना आप लोग अगर आर्मी का तैयारी किए होंगे तो आपको शाम में ही बुला लिया जाता है और दौड़ाया कितने बजे जाता है, सुबह चार बजे दौड़ाया जाएगा और आप उस शाम में आएगा, उसके बाद आपको खाना पीना सब बंद, यानी कि आपका एनर्जी डाउन हो जाता है, आपको जूता उतरवा दिया जाएगा, ठीक है। मतलब आप एक लेवल आपको ऐसे बना दिया जाएगा जो आपके अन-, अंदर एनर्जी जो बचेगा बहुत कम बचेगा।
ठीक है, और वही एनर्जी से काम करोगे। उसी तरह से कहता है ऊर्जा का कुछ भाग इलेक्ट्रॉन के धातु की जो सतह है या पृष्ठीय अवरोधक है उसको पार करने में उपयोग कर लेता है, ठीक है ना, जिसे धातु का कार्यफलन फाई कहा जाता है, जिसे धातु का कार्यफलन फाई कहा जाता है। और दूसरा में क्योंकि कुछ उपयोग हो गया, अब जो बचेगा वही ना, कहता है ऊर्जा का बचा हुआ भाग इलेक्ट्रॉन अपने वेग को प्राप्त कर लेता है, और जो बचा हुआ भाग है वही ना इधर आएगा। देखो पहला अगर मान ली इधर x हमारा एनर्जी है, x में से हो सकता है कि एक पॉइंट हमारा इसमें रह जाए, एक पॉइंट मतलब एक एनर्जी इसमें अवरोधक में रह जाता है, तो आर पर क्या होगा, बचा हुआ भाग यानी कि x माइनस वन ही होगा ना, इधर x माइनस वन होगा, क्योंकि वन जो है आपको अवरोधक के पार करने में रह गया और बचा हुआ भाग है इसी तीव्रता को प्राप्त कर लेता है, ठीक है ना। वही कहा गया बचा हुआ भाग इलेक्ट्रॉन अपने वेग को प्राप्त कर लेता है, जिसे आ, जो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा one upon two M V square के बराबर होता है, और जो इसका वैल्यू जो होता है, जो पार करने में जो तीव्रता है उसका value one by two M V square के बराबर होता है। तो अब देखिए समीकरण क्या बना, तो समीकरण आपका टोटल जो एनर्जी होता है फोटोन का ऊर्जा, क्योंकि देखो अभी जस्ट बताया मैंने फोटोन, फोटोन के ऊर्जा एचबी होता है, ऑब्जेक्टिव में आप याद किए होंगे कि फोटोन का जो ऊर्जा होता है एचबी होता है, हाँ या ना, याद किए है कि नहीं, याद किए होंगे, याद होगा फोटोन की ऊर्जा एचबी होता है। क्योंकि यह जो समीकरण है फोटोन का ही उपयोग दो तरीके से करता है। मैंने यह जस्ट अभी इसको क्लियर किया कि यहाँ पे जो फोटोन, फोटोन जो होता है, फोटोन का ऊर्जा जो होता है, एनर्जी होता है, उसको एचबी कहते हैं, एचबी, ठीक है, एचबी कहा जाता है। और फोटोन की ऊर्जा का, ऊर्जा का उपयोग जो होता है दो तरीका से होता है। तो टोटल आपका ऊर्जा जो है, टोटल जो एनर्जी है, ठीक है ना, टोटल एनर्जी एचबी है, ठीक है ना, जिसमें से पहला बार में जो पार किया उसको हम लोग फाई कहें, क्योंकि उसको अवरोधक के पार करने में जो ऊर्जा इन्वेस्ट हुआ उसको हम लोग फाई का, जिसे धातु का कार्यफलन फाई कहा जाता है, ठीक है ना। और जो बचा हुआ भाग उसे हम लोग कहते हैं, जो बचा हुआ भाग है वह जो प्रकाश की तीव्रता है उसको वेग को प्राप्त कर लेता है, जिसका वैल्यू होता है one upon two M V square. आप बताओ कुछ ऊर्जा यह है, कुछ ऊर्जा यह है, दोनों जोड़ेंगे तब ना एच बी के बराबर, क्योंकि एच बी ही दो भाग में बटा हुआ है। वही बात यहाँ पे है, मैं इसी तरह समझाने के प्रयास करना उस समय से। देखिए पहला तो आपको धातु का कार्यफलन फाइव में कुछ इन्वेस्ट हो गया, कुछ आपका 1.2 पॉइंट टू एमबी भी इन्वेस्ट हो गया, दोनों जोड़ेंगे एचबी के बराबर होगा, क्योंकि टोटल ऊर्जा एचबी है, क्योंकि फोटोन की ऊर्जा है। तो डेट इज एचबी बराबर five plus one upon two M V square, समीकरण वन मान दिए। किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहाँ तक। देखो समीकरण है, लॉन्ग है, थ्योरी है, डेरिवेशन है, समझना पड़ेगा। देखो यदि v equal to V naught हो तो धातु की सतह इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं करेगा। अगर जो वेग अगर v के जगह v नॉट कर दिया जाए, ठीक है, अगर जो धातु की सतह है वेग है, जो धातु का जो वेग है, इलेक्ट्रॉन का जो वेग है v है, अगर v के जगह v नॉट कर दिया जाए तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं करेगा। जब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं करेगा तो याद रखना इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित ही नहीं करेगा, यानी कि one upon two M V square zero होगा, हाँ या ना। जब आप ही सोचिए, क्योंकि उत्सर्जित नहीं कर रहा, यहाँ पे क्या, क्या कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा one upon two M V square है, ठीक है। अब सीधा कहा कि अगर भी वेग जो है, क्योंकि वेग को प्राप्त कर लेता है, देखो ऊर्जा का बचा हुआ भाग अपने वेग को प्राप्त कर लेता है, अगर वेग ही जब जीरो हो गया, जब वेग जीरो हो गया तो इसका ऊर्जा भी जीरो हो जाएगा, यानी कि one upon two M V square zero के बराबर। तो ये कहा गया एम बी, भी बराबर वी नॉट, तो धातु की सतह पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होगा, I mean one upon two M V square जो होगा जीरो के बराबर होगा। जब जीरो के बराबर अगर यहाँ पे एम बी स्क्वायर का जगह जीरो डालेंगे तो क्या होगा, तो अतः समीकरण वन को लिखा जा सकता है, यानी इस समीकरण वन को कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि आप ही बताया कि इसका वैल्यू जीरो हो चुका है, इसकी वजह से यहाँ पे देखो जीरो हो चुका है, तो यहाँ पे क्या one upon two M V square की जगह जीरो डाल देंगे तो यहाँ पे क्या होगा, एच बी तो एच बी रहेगा, फाइव तो फाइव रहेगा, प्लस क्या होगा one upon two M V की जगह जीरो डाला जाएगा, किस अनुसार से, यहाँ से देखो इस, ठीक है ना, क्योंकि one upon two M V square की जगह जीरो है। तो आप बताओ एच बी बराबर क्या होगा, फाइव हो जाएगा। अब देखिए एच बी बराबर फाइव, आगे बढ़ेंगे तो एच भी है, वी के जगह वी नॉट भी है, यहाँ पे देखिए वी के जगह वी नॉट डाल देंगे तो V H V naught equal to five, आपको क्योंकि v बराबर वी नॉट, ये समीकरण टू बन गया। अब देखो अब समीकरण वन में समीकरण टू का मान रखने पर अब क्या करेंगे, समीकरण वन में समीकरण टू का मान रख देंगे। अब देखो समीकरण वन और टू में आपको एक नजर आ रहा होगा फाइव यहाँ पे है और यहाँ पे फाइव है, तो ये फाइव का वैल्यू समीकरण वन में डाल दीजिए, ठीक है ना। तो समीकरण वन में फाइव का वैल्यू डालेंगे तो सिंपल बात है, फाइव बराबर आपको इतना प्राप्त हुआ, फाइव बराबर एच वी नॉट प्राप्त हुआ, और फाइव के जगह आप डाल दीजिए एच भी तो एच भी रहेगा, फाइव के जगह डालना है H V naught, H V naught यहाँ से, और one upon two M V square अभी करेगा one upon two M V square है, ठीक है। अब देखो इसको हम क्या करते हैं, one upon two M V square के एक तरफ छोड़ देते हैं, एच वी नॉट के एक तरफ लाते हैं, तो क्या होगा one upon two M V square is equal to में हो जाएगा H V naught minus H V, H V minus H V naught, क्योंकि यह जो एच वी है इधर है, आप समझो इस प्रकार से, यह जो होगा इस तरह से, यहाँ पे one upon two M V square रहेगा इक्वल टू हो जाएगा, और इधर एच वी है तो एच वी ही रहेगा, और एच वी नॉट इधर आएगा तो एच वी नॉट यहाँ हो जाएगा इक्वल टू में, ठीक है। अब क्या किए हैं, पहले रखती यहाँ इधर उधर कर सकते हैं, one upon two M V square इधर कर दिए और H V minus H V naught, तो H V minus H V naught, ठीक है। अब क्या करेंगे, one upon two M V square रहेगा, इस दोनों में से हमको एच कॉमन आ रहा है तो एच कॉमन लेंगे तो भी माइनस वी नॉट हो जाएगा, ठीक है ना। यही समीकरण आइंस्टीन का प्रभाव या आइंस्टीन का विद्युत प्रभाव का समीकरण होता है, दूसरा कुछ नहीं है। जो ये समीकरण आया आपका।
One upon two M V square equal to H V minus V naught जो होता है, यही आइंस्टीन का समीकरण कहलाता है। बनाना कुछ नहीं है मेरे दोस्त, बहुत ईजी है, नहीं समझ में आएगा तो बिल्कुल प्रयास करना, कॉल करना, मैसेज करना, नंबर दिख रहा है कांटेक्ट करना। ऑल सब्जेक्ट का नोट्स रेडी है मेरे मित्र, आपको मात्र निन्यानवे रुपए में ऑल सब्जेक्ट का नोट्स मिल रहा है। kkg classes का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, या आपको नंबर दिख रहा है कांटेक्ट कर लीजिए। यहाँ तक ये भी है कि टेस्ट सीरीज भी आ चुका है और क्रैश कोर्स जिसमें आपको पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पूरे एग्जाम तक क्लासेस लिया जाएगा। दो सौ निन्यानवे का क्रैश कोर्स है ऑल सब्जेक्ट का, कंटेक्ट जरूर कीजिएगा, नंबर दिख रहा है कंटेक्ट कर ले रहा है मेरे दोस्त, बिल्कुल आपको अच्छे तरीका से तैयारी हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आइंस्टीन का समीकरण था और बहुत ईजी है, ज्यादा कुछ है नहीं। पहले आइंस्टीन का समीकरण लिखने के लिए पहले प्रकाश विद्युत प्रवाह का डिफिनेशन लिखिए, आइंस्टीन का समीकरण क्या कहता है उसको लिखिए, फिर आपको इसके आगे जो भी कहता है या पूरा लिखोगे पांच नंबर मिलेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, यह एक क्वेश्चन क्लियर हुआ अभी। दूसरा का क्वेश्चन क्या है, पी टाइप एन टाइप और चालक से आप क्या समझते हैं या क्या सोचते हैं, पीएन संधि डायोड क्या है। यह क्वेश्चन आने के तीन क्वेश्चन इसमें छुपा हुआ है, तीन तीन क्वेश्चन इसमें छुपा हुआ। सबसे पहला क्वेश्चन है कि पी टाइप और चालक क्या है, दूसरा का है एन टाइप और चालक क्या है, ठीक है, तीसरा का है कि पीएन संधि डायोड या जंक्शन डायोड क्या है। तीन तीन क्वेश्चन है और ये तीनों क्वेश्चन का जब डिफिनेशन लिखोगे तो आपको पांच नंबर मिलेगा। अगर इससे आपको एक क्वेश्चन से दो निशान होने वाला है, क्योंकि अगर सिंगल पूछेगा पी टाइप और चालक क्या दो नंबर में, एन टाइप और चालक क्या दो नंबर में, पीएन संधि डायोड क्या है दो नंबर में, तीनों एक साथ पूछेगा पांच नंबर में। तीनों एक साथ कब कब पूछा है, उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ पंचानवे में, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार बीस के एग्जाम में ये तीनों एक साथ पांच नंबर में क्वेश्चन पूछा है। जब तक ये पांच नंबर में नहीं पूछता तब नहीं लाते, आप चेक, चेक कर सकते हैं। दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार बीस के एग्जाम में यह पांच नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया है। तो सबसे पहले पी टाइप और चालक क्या, चलिए समझते हैं। देखिए, जब सिलिकॉन और जर्मेनियम के साथ त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाया जाता है, जब कहा मैंने जब सिलिकॉन और जर्मेनियम के साथ त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाया जाता है तो उसे हम पी टाइप अर्धचालक कहते हैं। पी टाइप अर्धचालक जो होता है उसमें बहुसंख्यक वाहक होल्स होता है और अल्पसंख्यक वाहक इलेक्ट्रॉन होता है। मैं कितना बार पढ़ा चुका हूं, इस पर हम ज्यादा फोकस नहीं करेंगे। मतलब हुआ पी टाइप अर्धचालक जो होता है, आप चाहोगे कितना जगह हम डिफिनेशन लिखे होंगे, जब नैज अर्धचालक में, नैज अर्धचालक में त्रिस नैज अर्धचालक जो होता है शुद्ध अर्धचालक को नैज अर्धचालक कहा जाता है। तो याद रखना, जब शुद्ध अर्धचालक को नैज अर्धचालक कहा जाता है, या जब शुद्ध अर्धचालक में त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाया जाता है, या जब सिलिकॉन और जर्मेनियम के साथ त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाया जाता है, तो प्राप्त अर्धचालक को पी टाइप अर्धचालक कहते हैं। पी टाइप अर्धचालक में जो मेन कंडक्टर में देखो धारा दो तरह से प्रवाह होता है, समझो एक।
गर्म तार एक होता है ठंडा तार। गर्म तार जो होता है काफी खतरनाक होता है। उसी तरह से यहाँ पे क्या पी टाइप अर्धचालक में बहुसंख्यक वाहक होल्स होता है और अल्पसंख्यक वाहक इलेक्ट्रॉन होता है। और एन टाइप अर्धचालक क्या कुछ है नहीं। जब सिलिकॉन और जर्मेनियम के साथ पंच संयोजी अशुद्धि मिलाया जाता है, बस इतना ही फर्क है, इसमें त्रिसंयोजी, इसमें पंच संयोजी। एन टाइप में पंच संयोजी, पी टाइप में त्रिसंयोजी। तो सिलिकॉन और जर्मेनियम के साथ पंच संयोजी अशुद्धि मिलाया जाता है तो हमारा एन टाइप अर्धचालक प्राप्त होता है। और एन टाइप अर्धचालक में बहुसंख्यक वाहक इलेक्ट्रॉन होता है, अल्पसंख्यक वाहक होल्स आई मीन छिद्र होता है। फर्क दूसरा में कुछ नहीं है, दोनों डिफिनेशन सेम है और दोनों के बहुत बार पढ़ा चुका हूं, इसलिए ज्यादा इस पर समय को लॉस नहीं करेंगे। इस सब का पीडीएफ आप ले सकते हो मेरे दोस्त, नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कर लेना। केवल लॉन्ग क्वेश्चन ही नहीं मिलेगा, उसमें आपको ऑब्जेक्टिव, आपको 400 ऑब्जेक्टिव सेलेक्टेड क्वेश्चन मिलेगा, 100 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर मिलेगा, 20 लॉन्ग क्वेश्चन आंसर मिलेगा, इतना मिलेगा एक सब्जेक्ट का, इतना इतना क्वेश्चन ऑल सब्जेक्ट का मिलेगा, जिसे पढ़कर 90% प्लस इजी से कर सकते हो, 90% प्लस आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो लेने के प्रयास करना। उसी क्वेश्चन में था आपको एक क्वेश्चन कि एन टाइप पीएन संधि डायोड क्या है, तो चलो इसको भी समझते हैं, क्योंकि आपको जब भी पूछेगा तो तीनों एक साथ ही पूछेगा 5 नंबर में। देखो पीएन संधि डायोड क्या है, जब जब किसी पी टाइप अर्धचालक को एन टाइप अर्धचालक के संपर्क में रखा जाता है तो ऐसे व्यवस्था को पीएन जंक्शन डायोड कहते हैं। मैं कहा जब पी टाइप अर्धचालक को एन टाइप अर्धचालक के संपर्क में रखा जाता है तो उसे हम लोग कहते हैं पी टा एन पीएन जंक्शन डायोड कहते हैं, पीएन संधि डायोड कहते हैं। मैं कहा जब पी टाइप यानी कि पी प्रकार के अर्धचालक को, पी टाइप मतलब प्रकार होता है, पी प्रकार के अर्धचालक को एन प्रकार के अर्धचालक के संपर्क में रखते हैं, संपर्क में यानी कि साथ में, पी प्रकार के अर्धचालक को एन प्रकार के अर्धचालक को संपर्क में रखते हैं तो प्राप्त अर्धचालक, जो ऐसी व्यवस्था, प्राप्त अर्धचालक नहीं, ऐसी व्यवस्था, ऐसे अरेंजमेंट को हम लोग पीएन संधि डायोड या पीएन जंक्शन डायोड कहते हैं। समझ में आया? थोड़ा सा उसकी थ्योरी में आगे बढ़ोतरी करना पड़ेगा तभी आपको 5 नंबर मिलेगा। जब इसका पूछने का व्याख्या करने का मतलब होता है इसके बारे में क्या जानते हैं, मतलब थोड़ा व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो थोड़ा सा व्याख्या करते हैं। अब देखिए पीएन संधि डायोड कैसे काम करता है। पी क्षेत्र का होल्स एन क्षेत्र में फ्री इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। समझना आप, पी क्षेत्र का होल्स मतलब पी क्षेत्र मतलब पी टाइप का जो, पी टाइप जो होता है, पी टाइप का जो होल्स होता है, होल्स मतलब छिद्र, पी टाइप का जो छिद्र होता है, क्योंकि पी टाइप में मुख्य धारावाहक छिद्र होता है। पहले आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि पी टाइप जो अर्धचालक होता है उसको मुख्य धारावाहक छिद्र होता है। तो पी टाइप का जो अगर छिद्र है वो क्या करेगा, एन टाइप के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा। आप ही सोचो, अगर सिंपल बात है, यहाँ पे देखना एन और पी यहाँ पे दर्शाया गया है। अगर आपको यहाँ पे बनाता हूं एक प्रकार का इस प्रकार से।
और ये देखो यह छिद्र है, ये छिद्र है, पी टाइप का छिद्र है। अगर बगल में एन टाइप रख दिया जाए, इलेक्ट्रॉन को रख दिया जाए, तो इलेक्ट्रॉन को छिद्र घिसेगा। जैसे आप ही बताओ, अगर गड्ढा खोद दिया जाए, पानी पटाया जाए, तो गड्ढा में पानी आकर्षित करेगा, पानी को बहता गड्ढा में आएगा। उसी तरह से पी क्षेत्र का होल्स जो है एन क्षेत्र के फ्री इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। आप ही तो ये फ्री है, मतलब होल्स मतलब छिद्र है, छिद्र में इलेक्ट्रॉन भरने का प्रयास करेगा तो आपको होल्स कहेगा आओ बुआ आओ हमारा भर जाओ, यही ना करेगा। वही कहता है कि एन टाइप का जो फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, एन टाइप में इलेक्ट्रॉन होता है, एन टाइप यानी कि एन क्षेत्र के फ्री इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। ये इलेक्ट्रॉन है, इसमें छिद्र है, तो छिद्र में क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को भरेगा, यानी कि पी टाइप होल्स जो होगा इलेक्ट्रॉन को अपने ओर आकर्षित करेगा, है ना। वही कहता है पी टाइप का होल्स जो होता है एन टाइप के फ्री इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है, ठीक है ना, अपने ओर आकर्षित करता है तथा संधि को पार करने करके एक दूसरे से मिल जाता है। और संधि को पार, देखो आप ही सोचो, होल्स क्या होगा, खींचेगा। देखो जिधर ज्यादा ढलकाव होता है पानी उधर बहने शुरू हो जाता है, और बहता क्यों है, क्योंकि वो आकर्षित करता है, खींचता है कि भाई इधर ढुलकाव है पानी आओ। उसी तरह से पी पी के पास क्या है, होल्स है, छिद्र बहुत सारा है, तो उसमें एन टाइप में इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन को खींचना शुरू होगा, भाई हमारा में आके भर जाओ, तो ये कहता है आकर्षित करता है, ठीक है ना, आकर्षित करता है। और संधि यानी कि जो डायोड संधि जो जंक्शन है उसको पार कर जाता है और आपस में जाकर मिल जाता है, मिक्स हो जाता है, अपने आप को ओवरलैप कर लेता है। वही कहा तथा संधि को पार करके एक दूसरे से मिल जाता है, ठीक है ना। यह यह प्रक्रिया पुनः संयोजन कहलाता है, और यह प्रक्रिया जो आपस में मिलने की जो प्रक्रिया है पुनः संयोजन कहलाता है, ठीक है ना। प्रत्येक पुनः संयोजन में एक इलेक्ट्रॉन और एक होल्स नष्ट हो जाते हैं। तो प्रत्येक पुनः संयोजन में एक इलेक्ट्रॉन और एक आ, एक होल्स नष्ट हो जाता है। जैसे समझिए, अगर आप देखो यह आपका पी टाइप अर्धचालक है, इसमें बहुत सारा छिद्र है, यह मान लेते हैं हमारा संधि है, ठीक है ना, संधि है और उधर संधि है, इधर आपका एन टाइप अर्धचालक है, इधर इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है एन टाइप, ठीक है। अब देखो प्रत्येक पुनः संयोजन, क्योंकि तब कहता क्या है कि पी टाइप का होल्स एन टाइप के इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है, आकर्षित करता है और पुनः संधि को पार करके दोनों आपस में मिल जाता है, और इस मिलने की घटना को हम लोग कहते हैं पुनः संयोजन कहते हैं। क्या कहते हैं इन्हें? पुनः संयोजन कहा जाता है। और प्रत्येक पुनः संयोजन में एक इलेक्ट्रॉन एक होल्स को क्या करता है, नष्ट कर देता है। अब यह समझिए कैसे हुआ। जैसे आप यह इलेक्ट्रॉन अगर यह पार करेगा तो एक बार पुनः संयोजन होगा, तो यह कहीं ना कहीं एक होल्स को गायब कर देगा। अगर यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो होल्स में भरेगा, यानी कि यह अपने आप को भर लेगा, यानी कि यह अपने आप को एक दूसरे से नष्ट कर देगा। एक, एक पॉजिटिव एक निगेटिव आएगा तो अपने आप में नष्ट कर लेगा। आप ही सोचो, अगर आग है, आग अगर आधा किलो आग को आधा किलो पानी में रखेंगे, अपने आप को पुनः संयोजन करके उदासीन कर देगा। आधा किलो अम्ल और आधा किलो क्षार को अगर एक दस मिला देंगे तो पानी बन जाएगा, क्योंकि एक दूसरे से न्यूट्रल बन जाएँगे, है ना। उसी तरह से एक इलेक्ट्रॉन जब इधर आएगा, एक होल्स में भरेगा तो अपने आप को एक दूसरे से नष्ट कर देगा और भर जाएगा, ठीक है। तो वही कहता है प्रत्येक पुनः संयोजन में एक इलेक्ट्रॉन और एक, एक होल्स नष्ट हो जाते हैं। देखो एक इलेक्ट्रॉन और एक होल्स नष्ट हो जाते हैं, इतना अच्छा से कोई नहीं समझाएगा, एक होल्स नष्ट हो जाते हैं और ऐसा लगातार, ऐसा लगता है, अब जब नष्ट होगा तो ऐसा लगता है, ऐसा लगता है कि एन टाइप के सभी फ्री इलेक्ट्रॉन पी टाइप के होल्स के साथ पूरा संयोजन हो गया। ऐसा लगता है कि एन टाइप के पूरे के पूरा इलेक्ट्रॉन पी टाइप के पूरे होल्स के साथ पुनः संयोजन हो गए, मतलब भर गए हैं, अपने आप एक दूसरे से लड़ के कट के मर गए हैं। मान ले इधर भी सिपाही इधर भी सिपाही, एक सिपाही एक को आया, एक दूसरे के मार के मर गया, खत्म। तो वही कहता है ऐसा लगता है, देखो पुनः संयोजन हो जाता है, ऐसा लगता है कि एन टाइप के फ्री इलेक्ट्रॉन जो होता है वो पी टाइप के होल्स के साथ पुनः संयोजन हो जाए हो जाएँगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ऐसा लगता है कि ये अपने आप में एक दूसरे से पुनः संयोजन होकर भर जाएँगे, अपने आप को नष्ट, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जैसे ही जैसे ही एन टाइप के फ्री इलेक्ट्रॉन पी, पी में प्रवेश करता है तो उसकी संधि के नजदीक एन क्षेत्र के धनायन पी क्षेत्र में ऋणायन जम जाता है और इससे परस्पर यहाँ पे बैरियर कहा जाता है। देखिए ऐसा कहा जाता है, आप ही सोचो जब ये पार करेगा संधि को तो एक दूसरे से नष्ट करता जाएगा, लेकिन क्या होगा जब इलेक्ट्रॉन क्या करेगा यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन जब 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 पार करेगा तो इसके संधि पर धनावेश उपस्थित शुरू हो जाएगा और जब धनावेश उपस्थित हो जाएगा तो कुछ देर के बाद इलेक्ट्रॉन पार नहीं हो पाएगा, क्योंकि धनावेश रहेगा तो उसको छटका देगा। तो क्या कहता है, वही कहता है संयोजन हो जाएँगे, लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि जैसे ही जैसे ही एन टाइप का जो इलेक्ट्रॉन है, एन टाइप के इलेक्ट्रॉन यानी फ्री इलेक्ट्रॉन पी क्षेत्र में प्रवेश करता है तो संधि के आ, संधि के नजदीक जो है क्या करता है यहाँ पे पी, जो पी पी क्षेत्र के होल्स के साथ क्या होता है पुनः संयोजन हो जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। जैसे ही एन क्षेत्र के फ्री इलेक्ट्रॉन जो है पी क्षेत्र में प्रवेश करता है, एन क्षेत्र के फ्री इलेक्ट्रॉन पी क्षेत्र में प्रवेश करेगा तो क्या करे, उसके नजदीक एन क्षेत्र में धनायन उपस्थित होना हो जाता है और एन क्षेत्र के बगल में धनायन उपस्थित हो जाएगा और धनायन उपस्थित हो जाएगा मतलब पी क्षेत्र में ऋणायन जमा हो जाएंगे और पी क्षेत्र में ऋणायन, इधर ऋणायन, इधर धनायन, इधर ऋणायन, इधर धनायन हो जा जमा हो जाता है, जिसे हम बैरियर कहा जाता है। वही हमारा क्या है, पीएन जंक्शन डायोड। आपको देखो हम इतना देर बकर बकर कर रहे हैं, अगर अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि अगर इसको समझोगे तभी हो पाएगा कुछ, अन्यथा नहीं हो सकता, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक क्वेश्चन और क्लियर हो गया, यह अभी दो ही क्वेश्चन क्लियर हुआ, छह नंबर क्वेश्चन, सात नंबर क्वेश्चन। आपको मैं कितना बार बता दिया कि आपका पी एक था आपका प्रकाश विद्युत प्रवाह के आइंस्टीन द्वारा समीकरण क्या लिखना है, यह क्वेश्चन यहाँ तक था। दूसरा का क्वेश्चन है पी टाइप एन टाइप और चालक क्या है, पीएन संघनन डायोड क्या है, यही पांच नंबर का क्वेश्चन है। आगे बढ़िए, अगला का क्वेश्चन अब आता है हमारा ऊर्जा बैंड क्या है, ऊर्जा पट्टी क्या है। यह क्वेश्चन आपको 2002, 2007, 2010, 2013 और 2018 के एग्जाम में पूछा गया है। क्या है इस क्वेश्चन से भी एक तीर से डबल निशान होगा, लेकिन कैसे मैं आपको अभी समझाने के प्रयास करता हूं, समझिएगा आप। क्वेश्चन कहता है कि ऊर्जा बैंड, ऊर्जा पट्टी एक है, ठीक है ना। ऊर्जा पट्टी क्या है या ऊर्जा बैंड क्या है, आपसे पूछेगा ऊर्जा पट्टी या ऊर्जा बैंड क्या होता है, ठीक है ना। ऊर्जा बैंड क्या है, इसकी सहायता से चालक, मतलब चालक किसे कहते हैं, अचालक किसे कहते हैं, अर्धचालक किसे कहते हैं, आपने सीखा होगा। लेकिन चालक, अचालक और अर्धचालक जो है इसके डिफिनीशन अपने अपने तौर तरीका से बहुत तरीका से लिखा जाता है। इसी तरह से यहाँ पे कहा गया ऊर्जा बैंड के सिद्धांत के आधार पर, ऐसे नहीं कि कैसे लिख दीजिए, नहीं, ऊर्जा पट्टी के आधार पर। ऊर्जा पट्टी क्या है, इसकी सहायता से चालक, कुचालक तथा अर्धचालक को परिभाषित कीजिए। और यह क्वेश्चन आपको देखते देखते 2010, 13, 18 के एग्जाम में पूछ दिया, काफी महत्वपूर्ण है। और आपसे अगर सिंगल भी पूछेगा अर्धचालक क्या है, तो यही डिफिनेशन आप लिखिएगा। इसमें चार क्वेश्चन हुआ, चार क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले ऊर्जा पट्टी क्या है एक, एक नंबर के लिए, अब उसके बाद चालक क्या है, अर्धचालक क्या है, सॉरी कुचालक क्या है, कुचालक को अर्धचालक भी कहा जाता है, अर्धचालक क्या है, ठीक है। चार क्वेश्चन हुआ, चारों क्वेश्चन का जवाब देने के लिए पांच नंबर। देखो आप जब भी क्वेश्चन पढ़ते हो तो थ्योरेटिकल जो क्वेश्चन पांच नंबर में आता है वो छोटे छोटे क्वेश्चन को मिलाकर बनाया जाता है। तो ऊर्जा बैंड क्या है, एक नंबर मिलेगा, चालक, कुचालक और अर्धचालक का डिफिनेशन दीजिएगा तो तीनों को मिलाकर आपको चार नंबर मिलेगा, ठीक है। या हो सकता है चालक, कुचालक और अर्धचालक का एक एक नंबर और ऊर्जा बैंड लिखने के लिए आपको दो नंबर मिलेगा, टोटल पांच नंबर। सबसे पहले ऊर्जा बैंड क्या है, चलो समझते हैं। तो ऊर्जा बैंड क्या है, परमाणु, परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर अलग अलग कक्षाओं में चक्कर काटती है तथा प्रत्येक कक्षा का अलग अलग निश्चित ऊर्जा होता है जिसे हम एनर्जी लेवल कहते हैं। यहां तक हो सकता है एनर्जी लेवल भी कह सकता है, एनर्जी लेवल, ठीक है। मेरे दोस्त सिंपल समझो, जो परमाणु है, परमाणु के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर अलग अलग कक्षाओं में चक्कर काटती है और प्रत्येक कक्षा का अलग अलग अपना ऊर्जा होता है।
समझिए फिर से, परमाणु का जो इलेक्ट्रॉन है, परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर काटती है, अलग अलग कक्षाओं में चक्कर काटती है, और अलग अलग कक्षा, कक्षा मतलब रूम, ठीक है ना, रूम। जैसे कि यहाँ पे अगर ना, परमाणु है, नाभिक है, परमाणु है, ठीक है, इसके अलग अलग आप कक्षाओं में चक्कर काटेगा। इसमें एक इलेक्ट्रॉन होगा तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन होगा, इसमें अपना अपना चक्कर काटते रहती हैं इसी तरह से, ठीक है ना। तो हर लेवल का, हर अपना एक कक्षा का अलग अलग ऊर्जा होता है। वही कहता है परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर अलग अलग कक्षाओं में चक्कर काटती है और तथा प्रत्येक कक्षा का अलग अलग अपना ऊर्जा होता है और प्रत्येक कक्षा का अलग अलग निश्चित ऊर्जा होता है, फिक्स ऊर्जा होता है, जिसे हम एनर्जी लेवल कहते हैं। वही पूछ रहा है, एनर्जी लेवल कहा जाता है। ये समझ में क्या ऊर्जा बैंड क्या है, ऊर्जा लेवल क्या है और ऊर्जा पट्टी क्या है। ऊर्जा पट्टी पूछिए, ऊर्जा लेवल पूछिए, एनर्जी लेवल पूछिए, बैंड सिद्धांत पूछिए, बात वही है, ठीक है ना। कहने के लिए कुछ भी कह देंगे आप, याद रखना। ऊर्जा लेवल, ऊर्जा पट्टी, बैंड लेवल, उसके बाद बैंड सिद्धांत, वही बात है, डिफिनीशन सेम। अब इसकी सहायता से चालक, कुचालक, कुचालक को हम लोग अचालक भी कहते हैं, अचालक और अर्धचालक का डिफिनीशन लिखिए। तो चालक किसे कहते हैं? तो चालक में देखो, चालक तभी होगा जब इलेक्ट्रॉन आपस में, देखो चालक जो होता है जब करंट पर फॉलो करेगा, करंट एक जाना शुरू होगा तो एक करंट तब जाता है, करंट जो होता है उसमें इलेक्ट्रॉन फॉलो करता है। तो क्या चलिए देखिए, वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और चालन बैंड आंशिक रूप से भरे होते हैं या ओवरलैप होते हैं। ओवरलैप मतलब होता है पूर्णतः भरा हुआ, एक दूसरे से लेप। जैसे कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन, मतलब इसके बीच मतलब कुछ खाली नहीं होना चाहिए, एक दूसरे से ओवरलैप होता है। आंशिक नहीं, यहाँ पे पूर्ण रूप से भरा होना चाहिए, यहाँ पे आंशिक नहीं पूर्ण लिखिए, पूर्ण, आंशिक काट के पूर्ण लिख दीजिए, क्योंकि चालक है और चालक में क्या होता है, यहाँ पे संयोजी बैंड होता है और चालन बैंड, ये दोनों एक रूप, दोनों एक दूसरे से पूर्णतः ओवरलैप होते हैं। ओवरलैप मतलब एक दूसरे से सटा होते हैं, तब ना करंट फॉलो करेगा तब ना चालक होगा। तो ये कहता है वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और चालन बैंड पूर्ण रूप से भरा होता है या ओवरलैप होता है। ओवरलैप मतलब एक दूसरे से पूर्णतः एक दूसरे से ओवरलैप, ठीक है ना, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर, तब ना इलेक्ट्रॉन फॉलो करेगा, ठीक है। तो ये कहा गया वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और चालन बैंड पूर्ण रूप से भरे होते हैं या ओवरलैप होते हैं, चालक कहलाता है। क्या कहलाता है उसे? चालक कहते हैं। तो याद रखना, वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और चालन बैंड पूर्णतः भरे होते हैं या पूर्णतः ओवरलैप होते हैं उसे हम लोग चालक कहते हैं। तो समझ में आ गया, संयोजी बैंड और चालन बैंड याद रखना, इसको लेबल कहते हैं, ठीक है ना। अब देखिए अचालक क्या है, इसका एक क्वेश्चन क्लियर हुआ। दूसरा का क्वेश्चन कहता है अचालक या कुचालक क्या है। कुचालक और अचालक एक ही चीज है, ठीक है ना। तो वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और संयोजी बैंड संयोजी बैंड इलेक्ट्रॉन से भरा होता है तथा चालन बैंड पूर्णतः खाली होता है। देखो संयोजी बैंड क्या होता है, इलेक्ट्रॉन संयोजी बैंड जो होता है उसमें इलेक्ट्रॉन तो रहता है, इलेक्ट्रॉन से भरा होता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन से भरा होता है, लेकिन चालन बैंड खाली है। जब चालन बैंड खाली है तो ओवरलैप नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। वही कहा गया कि वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और चालन बैंड एक दूसरे से खाली रहते हैं, पूर्णतः में ओवरलैप नहीं होते, पूरा खाली होते हैं, इसीलिए क्या होता है, यह अचालक होता है। या ऐसे लिख सकते हैं संयोजी बैंड तथा चालन बैंड के बीच बैंड गैप का मान बहुत अधिक होता है, कुचालक कहलाता है। इसमें दो डिफिनेशन लिखा हुआ है, एक डिफिनेशन यहाँ पे यह है, या देखो यहाँ पे डिफिनेशन लिखो अचालक क्या है, इस प्रकार से लिखिए, यानी कि वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और चालन बैंड के बीच बैंड गैप, बैंड गैप जो होता है काफी अधिक होता है, तो बैंड गैप का मान बहुत अधिक होता है, इसे हम अचालक या कुचालक कहते हैं। या इस तरह से वैसे पदार्थ जिसके संयोजी बैंड में इलेक्ट्रॉन तो भरा होता है लेकिन चालन बैंड पूर्णतः खाली होता है और कुचालक कहलाता है। तो दो तरीका से आप डिफिनेशन लिख सकते हो और दोनों में से कोई एक लिख दीजिए, काम हो जाएगा अचालक। अब इसी का अगला क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन का अगला टॉपिक हमारा है अर्धचालक क्या है। देखिए अर्धचालक जो होता है यह कभी डाउन कप डाउन अप डाउन करता है, मतलब कभी चालक कभी अचालक कभी अर्धचालक के मतलब है दोनों की तरफ हाथी व्यवहार करता है, ठीक है ना, दोनों के तरफ व्यवहार करता है, ठीक है ना। आपके घर में कोई होगा, आपका दोस्त में भी कोई होता है जिसको चुंगला कहते हैं, कभी इसका पक्ष लड़ेगा कभी उसका पक्ष लड़ेगा, मतलब दोनों तरफ से वो <laughs> बीच बीचवा होता है। उसी तरह अर्धचालक है, बीच बीचवा है, कभी चालक कभी अर्धचालक। लेकिन कैसे होता है चलिए देखिए, वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड चालन बैंड के बीच सूक्ष्म ऊर्जा अंतराल हो, सूक्ष्म मतलब बहुत कम, आ, कम ऊर्जा अंतराल हो, कम ऊर्जा अंतराल हो, ताकि मतलब सूक्ष्म मतलब एक यहाँ पे है और एक इसी के बगले में है, लेकिन यह कभी चालक कभी अचालक, कभी सटता कभी हटता सटता हटता है, तो कभी चालक कभी अचालक बनता है, इसलिए सूक्ष्म मतलब आंशिक रूप से भरा होता है। वैसे पदार्थ जिसमें संयोजी बैंड और चालन बैंड के बीच सूक्ष्म ऊर्जा अंतराल हो उसे हम अर्धचालक कहलाते हैं। लेकिन कब उसको चालक कब अचालक होता है, चलिए इसको समझते हैं। देखिए यदि टेम्परेचर यानी कि तापमान, यदि तापमान शून्य होता है, अगर तापमान शून्य होगा, इस समझिए, अगर टेम्परेचर तापमान शून्य होता है तो इलेक्ट्रॉन जो होता है चालन बैंड से संयोजी बैंड में चला जाता है। यह इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन चालन बैंड से संयोजी बैंड में चला जाता है। जब टेम्परेचर नहीं जाता, सॉरी नहीं जाता है क्योंकि शून्य है ना, अगर टेम्परेचर शून्य होता है तो इलेक्ट्रॉन चालन बैंड से संयोजी बैंड में नहीं जा पाता है। क्या कहा? नहीं जा पाता है, लिखा हुआ है नहीं जाता है, जिसे यह कुचालक की तरह व्यवहार करता है, जिसे यह कुचालक यानी कि अचालक के भांति व्यवहार करता है। अगर आगे चलिए इसी में, यदि टेम्परेचर बढ़ाते हैं, अगर तापक्रम बढ़ेगा, ठीक है ना। टेम्परेचर बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन जो है यह संयोजी बैंड से चालन बैंड, सॉरी चालन बैंड से संयोजी बैंड में चला जाता है, चालन बैंड से संयोजी बैंड में चला जाएगा इलेक्ट्रॉन, और जाएगा इससे क्या होगा, और यह चालक की भांति व्यवहार करता है। तो डिफिनेशन में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। इस सब पीडीएफ आप व्हाट्सएप पर ले सकते हो, ऐप पर ले सकते हो, नंबर दिख रहा है कांटेक्ट कर लीजिए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए मेरे दोस्त, क्रेश कोर्स भी ज्वाइन हो जाइए। तो यह एक क्वेश्चन क्लियर हुआ। एक क्वेश्चन में आपका यह तीन, आ, पहला यह क्वेश्चन है ऊर्जा बैंड क्या है, इसकी सहायता से चालक, कुचालक और चालक को परिभाषित करिए, स्पष्ट कीजिए। और ये क्वेश्चन कितना बार, सबसे पहले मैंने लिखा ऊर्जा बैंड क्या है, चालक क्या है, फिर मैंने बताया हाँ अचालक आई मीन कुचालक क्या है, फिर मैंने आपको बताया अर्धचालक क्या है। इतना समझ में आ गया। अब अगला क्वेश्चन चलिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने होता है। अगला का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्योंकि एट नंबर क्वेश्चन क्लियर है। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन जो अभी क्वेश्चन जो पढ़ाने वाले हैं, यह क्वेश्चन 2016 के एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया था। इसमें भी दो तरीका से आपको क्वेश्चन पूछेगा, एक तो आपको शॉर्ट क्वेश्चन में, एक लॉन्ग क्वेश्चन में। इसमें भी तीन चार क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है समझिए। पहला नाइन नंबर क्वेश्चन में ए और बी करके क्वेश्चन किया गया था। ए नंबर क्वेश्चन में आप पूछा था, क्योंकि आपको क्वेश्चन करेगा ए नंबर बी नंबर करके दोनों मिलाकर पाँच नंबर, ठीक है ना। तो क्वेश्चन ए और बी करके किया था। क्वेश्चन क्या है ए नंबर क्वेश्चन में, ए नंबर क्वेश्चन, इसके लिए आपको तीन नंबर देगा। ए नंबर क्वेश्चन का जवाब दीजिए तीन नंबर, बी नंबर क्वेश्चन का जवाब दीजिए दो नंबर, पाँच नंबर। ए नंबर भी क्वेश्चन में भी दो क्वेश्चन है, ए नंबर क्वेश्चन में भी दो क्वेश्चन है। देखो ए नंबर कहता है एनालॉग और डिजिटल संकेत से आप क्या समझते हैं, यानी कि ए नंबर क्वेश्चन में भी दो क्वेश्चन है। देखो इसमें भी दो क्वेश्चन क्या है, देखो एनालॉग संकेत और डिजिटल संकेत से आप क्या समझते हैं। ए नंबर क्वेश्चन के एनालॉग और डिजिटल दोनों को लिखोगे, दोनों के लिए तीन नंबर मिलेगा। और बाद में जब बी नंबर में एक और क्वेश्चन इसमें देगा, इसके लिए दो नंबर देगा। तो चलो इसको पढ़ते हैं, और अलग अलग का अगर पूछे तो दो नंबर देगा, ठीक है ना। मतलब दो नंबर में अगर क्वेश्चन पूछे, लघु उत्तरीय में पूछे तो एक एक क्वेश्चन पूछेगा, और लॉन्ग क्वेश्चन में पूछेगा तो तीनों पूछेगा। तो यहाँ पे एनालॉग जिसको अनुरूप संकेत कहा जाता है, देखो समय के साथ परिवर्तित होने वाले विद्युत चुंबकीय तरंग या विद्युत तरंग को एनालॉग संकेत कहा जाता है। कोई डिफिनेशन बहुत एक लाइन का हमारे यहाँ होता है और बहुत इजी तरीका से होता है। देखो समय के साथ परिवर्तित होने वाले विद्युत तरंग, समय के साथ परिवर्तित होने वाले विद्युत तरंग को हम लोग एनालॉग संकेत या अनुरूप संकेत कहते हैं। डिफिनेशन एक लाइन में हो गया खत्म, यही होता है मेन, ठीक है ना। तो मैंने कहा समय के साथ परिवर्तित होने वाला विद्युत तरंग को हम लोग एनालॉग संकेत कहते हैं या अनुरूप संकेत कहते हैं। अब डिजिटल संकेत क्या है, डिजिटल संकेत समझिए, या डिजिटल मतलब आंकिक संकेत क्या है। देखो डाटा तथा सूचना को किसी आंकिक संकेत द्वारा, अंक द्वारा सूचित किया जाता है। कोई भी डाटा या सूचना को हम अंक के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। तो ये कहा गया डाटा तथा सूचना को किसी आंकिक संकेत द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है ना। जिसे हम केवल द्विधारी संख्या जीरो तथा वन होता है, जिसमें केवल द्विधारी संख्या जीरो तथा वन होता है, ठीक है ना। एक मिनट मेरे दोस्त।
हम्म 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 चलिए, मुझे लगा एक कॉल आ रहा है, इंपॉर्टेंट कॉल थे। चलिए, डिजिटल संकेत क्या है? तो डाटा तथा सूचना को किसी आंकिक संकेत अंक के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, ये तो आपको पता है, प्रदर्शित किया जाता है, जिसे हम केवल द्विधारी संख्या, जिसमें केवल द्विधारी संख्या जीरो तथा वन को लेते हैं, केवल द्विधारी संख्या जीरो तथा वन होता है। जीरो जो होता है शून्य वोल्टेज को तथा वन कुछ वोल्टेज को प्रदर्शित करता है, इसी को हम लोग डिजिटल संकेत कहते हैं। यह एक नंबर क्वेश्चन क्लियर हुआ। नाइन नंबर क्वेश्चन के ए नंबर क्वेश्चन, और नाइन नंबर क्वेश्चन में बी नंबर भी क्वेश्चन है, देखो कैसे। नाइन नंबर क्वेश्चन में बी क्वेश्चन क्या है? बी नंबर क्वेश्चन है आयाम मूल्यन क्या है, समझाइए। आयाम मूल्यन क्या है, आवृत्ति मूल्यन क्या है। देखो मूल्यन तीन होता है, एक होता है आयाम मूल्यन, एक होता है आवृत्ति मूल्यन, ठीक है ना, एक होता है काला मूल्यन, याद रखा मोंडोलन, या एक होता है मोंडोलन, ठीक है। आवृत्ति मूल्यन, काला मूल्यन। समझिए आयाम मूल्यन क्या है। यदि वाहक तरंगे का आयाम, ये देखिए हम हाईलाइट कर रहे हैं, आयाम निम्न आवृत्ति वाले तरंगे के आयाम के अनुसार बदलता है तो उसे हम आयाम मूल्यन कहते हैं। उसे क्या कहेंगे? आयाम मूल्यन। मैंने तीन जगह हाईलाइट किया, तीन जगह। यदि वाहक तरंगे का आयाम निम्न आवृत्ति वाले आयाम के अनुसार बदलता है तो उसे हम आयाम मूल्यन कहते हैं। अगर डिफिनेशन में कह दे कभी कि काला मूल्यन क्या है, सॉरी आवृत्ति मूल्यन क्या है, उसके बाद तो आवृत्ति मूल्यन सिंपल क्या है, यहाँ आयाम के जगह आवृत्ति लगा दीजिए तो क्या होगा, यहाँ अगर आयाम के लगा लिख दीजिए आवृत्ति, आवृत्ति, यहाँ भी लिख दीजिए आवृत्ति, यहाँ भी लिख दीजिए आवृत्ति। अब पढ़िए, अब आयाम जहां जहां वहां हटाकर आवृत्ति लगाए, जहां हाईलाइट किए हैं। यदि वाहक तरंगे का आवृत्ति निम्न आवृत्ति वाले तरंगे के आवृत्ति के अनुसार बदलता है तो आवृत्ति मूल्यन। अब आवृत्ति हटा के वहां काला लगा दीजिए, काला हो जाएगा। इसलिए डिफिनेशन में तीन डिफिनेशन एक साथ याद होता है। यदि वाहक तरंगे का आयाम निम्न आवृत्ति वाले आयाम के अनुसार बदलता है तो उसे हम आयाम मूल्यन कहते हैं। यह क्वेश्चन नंबर नाइन था जिसमें दो क्वेश्चन इन्वॉल्व था, ए नंबर क्वेश्चन में भी दो था और बी नंबर क्वेश्चन था, ये दोनों मिलाकर पांच नंबर देगा। ठीक है, आगे चलिए, अगला क्वेश्चन काफी खास होने वाला है। तो मेरे दोस्त थोड़ा सा अगला क्वेश्चन बढ़ने से पहले एक मिनट मेरे दोस्त थोड़ा सा मैं इसको एडजस्ट करता हूं ताकि आपको दिखे अच्छा से, ठीक है ना। एडजस्ट कर लेता हूं पहले इसको, ऐसा ना कि कोई दिक्कत हो जाए बाद में।
मेरा मित्र आपको शायद दिख रहा होगा, नंबर भी दिख रहा होगा, नंबर है तो कांटेक्ट जरूर कीजिएगा। मैं थोड़ा सा और इसको अच्छा से कर देता हूं ताकि आपको दिखे, बढ़िया से बढ़िया तरीका से दिखे, आपको कोई इधर उधर वाला बात नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। हम चाहते हैं कि पूरी तरह से फ्रेश नजर आए आपको, ठीक है ना, पूरी तरह से फ्रेश नजर आए। चलिए, आपको पूरी तरह से ये पेज दिख रहा है, पूरे पेज पर मैं मेंशन कर रखा हूं इस क्वेश्चन को। अब क्वेश्चन में क्या है तो आपको समझने के प्रयास करिए। एक देखिए, अगर ये लेंस मेकर फार्मूला, और ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, और क्वेश्चन कहता है कि लेंस मेकर फार्मूला क्या है, या डायरेक्ट आपको लिखेगा वन अपॉन एफ बराबर mu minus one into one upon R one minus one upon R two का प्रूफ कीजिए। बस सिर्फ यही देगा, क्योंकि लेंस मेकर फार्मूला यह होता है, यह फार्मूला जो नजर आ रहा है इसी को लेंस मेकर फार्मूला कहते हैं। ऐसे नाम से कम पूछेगा, डायरेक्ट पूछेगा कि वन अपॉन एफ बराबर mu minus one into one upon R minus one upon R two को प्रूफ कीजिए, साबित कीजिए कैसे हुआ है, कैसे आया। तो उसको साबित करने के लिए चलो हम साबित करते हैं। साबित करने के लिए हमको एक फिगर की जरूरत पड़ेगा। फिगर हम यहाँ पे बगल में बनाते हैं, फिर आपको यहाँ पे समझाने के प्रयास करते हैं, ठीक है। देखो फिगर में आपको नीचे दे रखा है, फिर भी मैं, फिर भी मैं फिगर बनाता हूँ, मैं आराम से फिगर बना रहा हूँ, आप समझने के प्रयास करना। फिगर को मैं लेता हूँ, यहाँ बनाओ फिगर, कोई दिक्कत नहीं है। देखो इसमें दो हम आ, परावर्तक सतह है, एक है हमारा ए है, ठीक है, ए है, ये हमारा बी है, सी है, और ए डी सी हो जाएगा। इसमें दो परावर्तक सतह है, A B C, A D C, दो परावर्तक सतह आपको नजर आ रहा होगा, ए बी सी और ए डी सी, हाँ है ना, दो परावर्तक सतह आपको नजर आ रहा होगा। अब दोनों परावर्तक सतह सब समझिए, ए बी सी। अब हम क्या करते हैं, किसी वस्तु को अगर हम यहां पर रखते हैं ओ पर, ठीक है, और वस्तु जब रखेंगे तो वस्तु जाएगा इस पर टकराएगा इस तरह से, या इस तरह से जाएगा, फिगर समझिए। फिर यह जाकर उधर भागेगा, ठीक है ना, तो एक वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा, जिसको हम आई वन कह सकते हैं।
आई वन प्रतिबिंब बन, ठीक है। और देखो अगर वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है, अब ये पर अभिलंब काटेंगे, एक देखना अभिलंब, इसको हम, जिसको यह अभिलंब जो कटा ये दो भागों में बट गया, एक म्यू वन है एक म्यू टू है, दो भाग है इसमें, एक म्यू वन और म्यू टू, म्यू वन और म्यू टू। अब देखिए यहाँ पे क्या कहा कि माना कि म्यू टू अपवर्तनांक वाले पदार्थों से बना एक उत्तल लेंस को म्यू टू अपवर्तनांक वाले पदार्थ से बना एक, यह जो अपवर्तनांक है म्यू टू है, तो यह जो लेंस है वो कहता है कि म्यू टू अपवर्तनांक वाले पदार्थ से बना एक लेंस को म्यू वन अपवर्तनांक वाले माध्यम में रखा गया है। यह जो माध्यम है यह म्यू वन है, यह भी म्यू वन है, पूरा माध्यम जो म्यू वन है, और यह जो लेंस है म्यू टू का बना हुआ है, लेंस है म्यू टू अपवर्तनांक को म्यू टू से करते हैं, म्यू से दर्शाते हैं, तो म्यू वन अपवर्तनांक वाले माध्यम में म्यू टू अपवर्तनांक से बना लेंस को रखा गया है, जिसमें दो सतह है ए बी सी और ए डी सी, दो सतह से घिरा हुआ है क्योंकि लेंस एक सतह दो सतह, दो सतह से घिर कर बनता है, ठीक है ना। तो ये कहा गया म्यू वन अपवर्तनांक वाले माध्यम में रखा गया है। माना कि लेंस के दो अपवर्तक सतह, माना क्योंकि लेंस में दो अपवर्तक सतह, एक ये होता है एक फिर ये होता है, दो होता है, दो अपवर्तक सतह A B C, A B C और ए डी सी है, ए डी सी घिरा हुआ है, ठीक है, जो यहाँ पे लिखा हुआ A B C, A B C एक अपवर्तक सतह, दूसरा का ए डी सी से घिरा हुआ है, ठीक है ना, जिसका वक्रता त्रिज्या आर वन तथा आर टू है। वक्रता त्रिज्या तो आपको पता ही होता है। वक्रता केंद्र को अगर मान ले हमारा इसके वक्रता केंद्र यह है और इसका वक्रता केंद्र यहाँ पे होगा, इसको हम लोग क्या कहेंगे, हाँ इधर सी वन हो जाएगा, इधर सी टू हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और याद रखना ध्रुव से वक्रता केंद्र के जो दूरी के वक्रता त्रिज्या कहते हैं, तो इधर आपका आर वन हो जाएगा, है ना, और इधर आपका आर टू हो जाएगा। चलिए, तो ये कहा गया दो सतह से घिरा हुआ है जिसका वक्रता त्रिज्या आर वन तथा आर टू है, आर वन और आर टू है, और वक्रता केंद्र सी वन सी टू, ठीक है, इधर सी वन है इधर सी टू है। अब देखिए, अब देखिए अपवर्तक सतह ए बी सी के द्वारा अपवर्तन। भैया जी यह जो क्वेश्चन का भी मैं एक फॉर्मूला लिखने वाला हूं, यह स्पेशल एक लॉन्ग क्वेश्चन है। आपके क्वेश्चन कहेगा सिंपल बेस में, ये दोनों मिलाकर एक क्वेश्चन कहता है कि ये दोनों अपवर्तक सतह के लिए कहेगा, एक उत्तल अपवर्तक सतह एक अवतल अपवर्तक सतह के लिए आपको सूत्र को स्थापित करें, तो एक उत्तल अपवर्तक सतह एक अवतल अपवर्तक सतह के लिए सूत्र होता है। तो मान यहाँ पे जब आ, अब अपवर्तक सतह एबीसी, एबीसी अपवर्तक सतह के लिए एक सूत्र होता है, अपवर्तन के लिए एक सूत्र दिया जाता है।
Minus mu upon U plus mu two upon V one, V one इसलिए क्योंकि यहाँ पे वी वन वी टू, क्योंकि दो वस्तु दो प्रतिबिंब बन रहे हैं, ठीक है, वस्तु को तो यू कहते हैं, प्रतिबिंब ही दो होगा, दो प्रतिबिंब बनेगा और दो वस्तु होगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे दो है। तो कहा कि यहाँ पे वी वन लिखेंगे तो minus mu one upon U plus mu two upon V, ये सूत्र को याद रखना, ये और ये दोनों सूत्रों को हो सकता है कि आपको यह कैसे आया, तो इसके लिए भी एक क्वेश्चन होता है, ये दोनों को प्रूफ करके बताया जाता है। लेकिन आप जब थ्योरी पढ़ोगे तो इसको पढ़ने के बाद, क्योंकि हम इंपॉर्टेंट पढ़ा रहे हैं, पूरे थ्योरी नहीं पढ़ा रहे, पूरे बुक नहीं पढ़ा रहे, ये बुक का सिर्फ इंपॉर्टेंट बता रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट में ये कैसे फॉर्मूला आया, इस दोनों फॉर्मूला का आपको याद रखना पड़ेगा, तभी ये फॉर्मूला बनेगा। तो mu one upon U plus mu two upon V one equal to mu one mu one mu two minus mu one upon यहाँ पे आर वन समीकरण वन। अब अपवर्तक सतह यहाँ पे टू जो अपवर्तक सतह है, अपवर्तक सतह क्या है, अपवर्तक सतह A D C, A D C की बात कर रहे हैं, तो अपवर्तक सतह ए डी सी की बात करें तो mu two upon V one plus mu one upon V equal to mu two minus mu one upon R two. अब क्या करेंगे, दोनों समीकरण को जोड़ देंगे, तो दोनों समीकरण के जोड़ेंगे तो क्या होगा, समीकरण वन और टू को जोड़ना है, तो समीकरण वन का वैल्यू आपके पास यह है, तो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड के जगह रख देंगे, राइट हैंड साइड को हम राइट हैंड साइड के जगह रख देते हैं, देखो ठीक है। और यहाँ पे अब देखिए समीकरण टू का लेफ्ट हैंड साइड के यहाँ है तो लेफ्ट हैंड साइड के यहाँ पे रख दिए, या माइनस तो माइनस हो गया, ठीक है ना। जोड़ना है हमको, एडिंग करना है, adding equation one and two add करना है, लेकिन माइनस की वजह से माइनस हो जाएगा वो, ठीक है ना, इतना हो गया। और राइट हैंड साइड को यहाँ पे देखो माइनस है और यहाँ पे माइनस हो गया, ठीक है। अब दोनों जोड़ेंगे, अब जोड़ने के बाद इजी से आ जाएगा, देखो कैसे। अब क्या करेंगे, माइनस है तो माइनस रखेंगे, यू है तो यू रखेंगे, प्लस है, और देखो यहाँ पे एक चीज, एक चीज देख लोगे तो mu two upon V one plus में और mu two upon V one minus में, ये देखो यह वाला पोर्शन, तो यह से यह कटेगा, यह वाला पोर्शन देखो यह माइनस में प्लस में, इस वजह से यह कट जाएगा, तो बचेगा सिर्फ यहाँ पे बचेगा यह वाला पोर्शन बचेगा और यह वाला पोर्शन बचेगा लेफ्ट हैंड साइड। तो म्यू वन माइनस, देखो समझना आराम से, one minus mu one upon U minus mu one upon U plus mu one upon V, mu one upon V equal to equal to होगा। अब देखो दोनों में से कॉमन आने वाला है, इस दोनों में से कॉमन क्या आएगा, यहाँ से mu one minus mu two minus one और mu two minus mu two minus mu one, mu two minus mu one common आ जाएगा, तो mu two minus mu one common हो गया, तो यहाँ पे हो जाएगा one upon R one minus one upon R, ठीक है, यहाँ पे ये आ गया। अब देखो यह समीकरण में क्या करेंगे हम लोग, यह जो आपको इक्वेशन एक प्राप्त हुआ, यह जो आपका एक जो प्राप्त हुआ फॉर्मूला, इसमें क्या करेंगे हम, सिंपल म्यू वन से भाग कर देंगे, म्यू वन से इसमें भाग कर देंगे दोनों पक्षों में, म्यू वन से भाग कर देंगे। देखो यहाँ पे divided both side by mu one, तो भाग करेंगे तो सिंपल है, जब यहाँ पे यहाँ भी म्यू वन हो जाएगा, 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 आया ना। तो यह म्यू वन से यह म्यू वन कट जाएगा, यह म्यू वन से यह म्यू वन, यह म्यू वन से वन म्यू वन कट जाएगा। तो यहाँ पे वन अपॉन क्या होगा, माइनस वन अपॉन यू हो जाएगा। तो देखो माइनस वन अपॉन यू को यहाँ पे अंदर कर दिया है। अगर मैं यहाँ पे लिखने का प्रयास करूँ, देखो अगर दोनों तरफ म्यू वन से भाग कर दिए तो कटेगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस वन अपॉन यू बचेगा, प्लस वन अपॉन वी बचेगा, इस टू में देखो वन अपॉन वी, और यहाँ पे क्या होगा, mu two upon mu one हो जाएगा। तो अब देखो यहाँ पे जो आगे की हम बात करते हैं, इसको हम क्या कर दिए, minus one upon U plus one upon V. तो क्या करेंगे, वन अपॉन वी बाहर रखकर माइनस वन अपॉन यू लिख देंगे तो क्या दिक्कत, तो वही तो minus V upon one upon V minus one upon U कर दिए। तो इस तरह से, तो यहाँ पे समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ तक क्लियर है। यहाँ में क्या किया, म्यू वन से भाग कर दिए, इसमें म्यू वन से भाग कर दिए, ये कट जाएगा तो वन बच जाएगा, तो mu two upon mu one, तो mu two upon mu one minus one हो जाएगा, क्योंकि म्यू वन म्यू वन कट जाएगा, और R one upon one upon R one minus one upon R two रहेगा। चलिए एक चीज देखो, आपने स्नेल का नियम पढ़ा होगा, तो स्नेल का नियम कहता है mu two upon mu one equal to mu होता है, ठीक है, mu two upon mu one equal to mu होता है। तो but mu two upon mu one equal to mu डाल सकते हैं, तो one upon V minus one upon U equal to क्या होगा, इसके जगह आप यू डाल दीजिए, यू माइनस वन, तो one upon R one is minus one upon R two, ये समीकरण थ्री हो गया। अब देखो मेरे दोस्त, यहाँ पे चूँकि वस्तु अनंत पर रखा गया, यानी कि यू का वैल्यू क्या है, इन्फिनाइट हो जाएगा, और v का वैल्यू क्या हो जाएगा, f हो जाएगा, क्योंकि फोकस हो जाएगा v के बदले। तो वस्तु जब अनंत पर हो तो प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा, जब वस्तु अनंत पर होगा तो प्रतिबिंब भी अनंत, तो आपको क्या हो जाएगा, u बराबर वस्तु दूरी अनंत हो जाएगा, इन्फिनाइट हो जाएगा, वस्तु का है पता नहीं है, तो प्रतिबिंब v बराबर क्या होगा, f हो जाएगा। अब क्या करेंगे, u के जगह हम यहाँ पे इन्फिनाइट डाल देंगे और आपको v के जगह f डाल देंगे, तो वन अपॉन एफ v के जगह और u के जगह इन्फिनाइट, और ये जस के तस उतर जाएगा, mu minus one, one upon R one minus one upon R. अब देखो अगर वन में इन्फिनाइट से भाग देंगे तो उसका वैल्यू जीरो आता है, अगर वन में इन्फिनाइट से भाग देंगे तो उसका वैल्यू जीरो, चाहे किसी में भाग दिया जाए उसका वैल्यू जीरो। तो आप क्या होगा, one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. ये बेसिकली क्या है, स्नेल का नियम है, और यही स्नेल का नियम कहलाता है, सॉरी स्नेल का नियम कहलाता है, लेंस मेकर फार्मूला कहलाता है, स्नेल का नियम लेंस मेकर फार्मूला। ऐसे आपको समझ में कम आया होगा, फिगर आपको नीचे दिख रहा है, फिगर में कुछ है नहीं जान, फिगर को याद रखना है और बनाना है। इसमें फिगर ज्यादा काम नहीं आता है, लेकिन फिगर बनाना जरूरी है, इसलिए फिगर तो आपको बनाना ही पड़ेगा, ठीक है ना।
तो याद रखना। और ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है मेरे दोस्त, ध्यान रखना। और ये 5 नंबर में क्वेश्चन पूछेगा, नहीं समझ में आएगा तो एक बार कमेंट करना, हम क्लियर करने के प्रयास करेंगे, ठीक है ना। क्योंकि एक दान लगातार चिल्लाते चिल्लाते ना गर्दन बच जाए। और इसका 10 क्वेश्चन और बच रहा है तो धीरे धीरे पढ़ाएंगे। नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कर लेना मेरे दोस्त, नंबर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 9117, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, kkg classes का ऐप 2062, इस पर आप कंटेक्ट करके ऑल सब्जेक्ट का नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। इसमें पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर मिल जाएगा, जिसे पढ़कर आराम से 400 प्लस कर सकते हैं, कुछ नहीं पढ़े तब पर भी, ठीक है ना। चलो मेरे दोस्त थैंक यू, और प्लीज एक बार Telegram join कर लेना। थैंक यू मेरे दोस्त।